चली कहानी सीजन टू में अब हम आपको सुनाने जा रहे हैं सादत हसन मंटो की लिखी कुछ चुनिंदा कहानिया रेडियो ओडियोंस को ध्यान में रखते हुए कहानी के कुछ शब्द हटाए या बदले गए हैं इन कहानियों को सुनाने का मकसद सिर्फ ये है कि चली कहानी के सोताओं तक हर तरह की साहित तिकरती जरूर पहुँचे तो आइए सुने सादत हसन मंटो की लिखी चुनिंदा कहानिया चली कहानी में रेडियो सिटी पर आप सुन रहे हैं चली कहानी सीजन टू मैं हूँ कहानी वाला रजट और इस सीजन में हम आपको सुना रहे हैं दुनिया के अलग-अलग जगाहों से आने वाले महान साहित्तेकारों की लिखी कुछ अलग-अलग तरह की रचनाए जैसे हमने कहानी सुनी एंट और चेखोव की लिखी गए जो रशिया के एक महान साहित्तेकार थे फिर हमने सुनी ओ फैनरी की लिखी कुछ कहानिया और अब मैं आपको ले जा रहा हूँ कहानिया सुनाने सादत हसन मंटों के पास याने सादत हसन मंटो साहब की लिखी कुछ ऐसी कहानियां जिन्होंने उस वक्त में काफी कॉंट्रोवर्सी क्रियेट की थी काफी विवाद बने थे लेकिन देर सवेर दुनिया और समाज ने माना कि मंटो वाकई वो लिख रहे थे जो समाज में हो रहा था बस पढ़ने के लिए एक बड़े दिल की जरूरत थी आज की कहानी में उन्होंने कई चीजें ऐसी लिखी हैं जो उस वक्त के दौर में तो वाकई विवादास्पद रही होंगी लेकिन आज इस कहानी को अगर कहानी के अंदास से पढ़ा जाए तो मालूम होता है कि यह एक मज़ेदार कहानी थी जिससे उम्मीद सिर्फ इतनी है कि आपके चेहरे पर एक सवाल और एक मुस्कुराहट छोड़ जाए कहानी का नाम है पढ़िये कलिमा आप मुसल्मान है यकीन करें मैं जो कुछ कहूंगा सच कहूंगा अजी पाकिस्तान का इस मामले में कोई तालुक नहीं है काइद आजम जिन्ना के लिए मैं जान देने के लिए तैयार हूँ लेकिन मैं सच कहता हूँ इस मामले में पाकिस्तान का कोई तालुक नहीं आप इतनी जल्दी ना कीजिए मैं मानता हूँ अजी इन दिनों हुलड के जमाने में आपको फुरसत नहीं लेकिन आप खुदा के लिए मेरी पूरी बात तो सुन लीजे मैंने तुकाराम को जरूर मारा है और जैसा आप कहते हैं कि तेज छुरी से उसका पेट फार दिया मगर इसले नहीं कि वो गैर मज़द का था अब आप पूछेंगे कि तुमने इसले नहीं मारा तो फिर किसले मारा लीजे मैं सारी दास्तान ही आपको सुना देता हूँ जनाब किस काफिर को मालूम था कि मैं इस लफड़ में फस जाओंगा पिछले हिंदु मुस्लिम दंगे में मैंने कईयों को मारा था लेकिन आप यकीन मानिये वो मारना कुछ और है और ये मारना कुछ और खेर आप सुनिये कि हुआ क्या मैंने तुका राम को क्यो मारा क्यों साब औरत जात के मुतलिक आपका क्या खयाल है मैं समझता हूँ कि बुजर्गों ने ठीक का है इसके चलितरों से खुदा ही बचाए फांसी से बच गया न तो देखिये कानों को हाथ लगाता हूँ फिर कभी किसी औरत के नजदीक नहीं जाओंगा बिल्कुल नहीं लेकिन सहाब औरत भी अकेली सजावार नहीं मर्द साले भी कम नहीं होता है बस किसी औरत को देखा और रेशा खत्मी हो गए खुदा को जान देनी है इंपेक्टर सहाब रुकमा को देखकर मेरा भी यहाल हो गया था अब कोई पूछे मुझसे अरे बंदा खुदा तु एक 35 रुपए का मुलाजिम तुझे भला इश्क से क्या काम किराया वसूल कर और चलता बन लेकिन आफ़त ये हुई साब कि एक दिन जब मैं 16 नंबर की खोली का किराया वसूल करने गया और दरवाजा ठोका तो अंदर से रुकमा बाई निकले यूँ तो मैं रुकमा बाई को कई दफा देख चुका था लेकिन उस दिन कमबक्त ने बदन पर तेल मला हुआ था और एक बतली धोती लपेड रगी थी जाने क्या हुआ मुझे जी चाहा कि बस उतार फैकों से और जोर जोर से मालिश कर दू बस सहब उसी रोज से इस बंदा नाबकार ने अपना दिल, दिमाग सब कुछ उसके हवाले कर दिया क्या औरत थी बदन था पत्थर की तरह सक्त मालिश करते करते हाथ काम जाते थे मगर वो वो अपने बाप की बेटी ये कहती कि थोड़ी देर और शादी शुदा, जी हाँ शादी शुदा थी और खान चौकिदार ने कहा था कि उसका एक यार भी है लेकिन आप तो सारा किस्सा सुन लीजे यार वार सब इसी में आ जाएंगे जी हाँ तो बस उस रोज से इश्क का भूत पास से देखने का वो है लेकिन बाद में मालूम हुआ लेकिन आप आप शुरू से सुनिये न वो तो मैं आप से कह चुका हूँ कि रुकमा भाई से मेरी आँख लड़ गई थी अब दिन रात में सोचता कि उसे पटाया कैसे जाए कमबक्त उसका खाविंद हर वक्त खोली में बैठा लकडी के खिलोने बनाता रहता कोई चांस ही नहीं मिलता था एक दिन बाजार में मैंने उसके खाविंद जिसका नाम खुदा आपका भला करे जी क्या था गिरधारी हाँ वो लकडी के खिलोने चादर में बांध ले जाते वे मैंने उसको देखा तो मैंने जट से सोला नंबर की खोली का रुक किया धड़कते दिल से मैंने दरवाजे पर दस्तक दी दरवाजा खोला रुखमा भाई ने मेरी तरफ घूर के देखा खुदा की कसम मेरी रूह लरस गई थी भाग गया होता वहां से लेकिन उसने मुस्कुराते हुए मुझे अंदर आने का इशारा किया जब मैं अंदर गया तो उसने खोली का धरवाजा बंद करके मुझसे कहा बैठ जाओ मैं बैठ गया उसने मेरे पास आकर कहा देखो मैं जानती हूँ तुम क्या चाहते हो लेकिन जब तक गिर्धारी जिन्दा है तुम्हारी मुराद पूरी नहीं हो सकती मैं उठ खड़ा हुआ उसे पास देखकर मेरा खोन गरम हो गया था कनपटियां ठक ठक कर रहे थी कमबकत ने आज भी बदन पर तेल मला हुआ था और वो पतली सी धोती लपेटी थी बस मैंने उसे बाजों से पकड़ लिया और दबा कर कहा मुझे कुछ नहीं मालूम तुम क्या कह रही हो उफ उसके बाजों के पठ्ठे किस कदर सकत थे अर्च करता हूँ मैं बयान नहीं कर सकता कि वो किस किस्म की औरत थी खैत आप तो दास्थान सुनिए मैं और ज़्यादा कर्म हो गया और उसे अपने साथ बिल्कुल चिपका लिए गिर्धारी जाए जहन्नुम में तुम्हें मेरी बनना होगा मैंने कहा रुकमा ने मुझे अपने जिसम से अलग किया और कहा देखो तेल लग जाएगा मैंने कहा लगने दू और फिर उसे अपने सीने से चिपका लिया यकीन मानिये अगर उस वक्त आप मारे कोडों के मेरी पीट की चमड़ी उदेड़ देते तब भी मैं खुद को उससे अलग न करता लेकिन कमबक्त ने ऐसा पुछका रहा कि जहां उसने मुझे पहले बिठाया था खामोश होकर वहीं बैट गया मुझे मालूम था वो क्या सोच रही है गिर्धारी साला बाहर है तो दर किस बात का है थोड़ी देर के बाद मुझे से रहा न गया तो मैंने उससे कहा रुकमा ऐसा अच्छा मौका फिर कभी नहीं मिलेगा उसने बड़े प्यार से मेरे सर पे हाथ फेरा और मुस्कुरा कर कहा इससे भी अच्छा मौका मिलेगा लेकिन तुम ये बताओ जो कुछ मैं कहूंगी करोगे साहिब मेरे सर पे तो भूच सवार था मैंने जोश में आकर जवाब दिया तुमारे लिए मैं पंदरा अदमी कतल करने को तयार हूं ये सुनकर वो मुस्कुराई मुझे भरोसा है खोदा की कसम एक बार फिर से मेरी रूह लरस गई थी लेकिन मैंने सोचा शायद ज्यादा जोश आने पर मैंने ऐसा कुछ बोल दिया है खेर बस वहां में थोड़ी देर और बैठा प्यार और महबबत की बाते की उसके हाथ के बने भजिये खाये और चुक्के से बाहर निकला है तो वो सिलसिला हो न पाया लेकिन साहब ऐसे सिलसिले पहले ही दिन तोड़ी होते हैं मैंने सोचा फिर कभी और से ही दस दिन गुजरे ठीक ग्यारवे दिन रात के दो बजे हाँ दो ही का वक्त राह होगा किसी ने मुझे आहिस्ता से जगाया मैं नीचे सीडियों के पास जो जगे है न मैं वहाँ सोता हूँ आँखे खोल कर मैंने देखा अरे रुकमा भाई मेरा दिल धड़कने लगा मैंने आहिस्ता से पूछा क्या है उसने हौले से कहा आओ मेरे साथ मैं नंगे पाँ उसके साथ हो लिया मैंने और कुछ न सोचा और वहीं खड़े खड़े उसको सीने से लगाने की कोशिश कई उसने मेरे कान में कहा अभी ठहरो और फिर बत्ती रोशन की मेरी आँखे चौदी आ गई थोड़ी दिर बाद मैंने देखा के सामने चटाई पर कोई सो रहा है मूँ पर कपड़ा है मैंने इशारे से पूछा ये क्या रुकमा ने कहा बैठ चाओ मैं उल्लू की तरह बैठ गया वो मेरे पास आई और बड़े प्यार से मेरे सर पर हाथ फेर कर उसने ऐसी बात कही कि सुनकर मेरे औसान खता हो गए बिल्कुल बर्फ हो गया मैं साहब काटो तो लहू नहीं बदन में जानते हैं जानते हैं रुकमा ने मुझसे क्या कहा मैंने अपनी जिन्दगी में ऐसी औरत नहीं देखी थी कमवक्त ने मुस्कुराते हुए मुझे कहा कि मैंने गिर्धारी को मार डाला है आप यकीन कीजिए उसने अपने हाथों से एक हटे कटे आदमी का कतल किया था क्या औरत थी जनाब मुझे जब भी वो रात याद आती है कसम खुदावंद पाक की रॉंग्ट खड़े हो जाते हैं उसने मुझे वो चीज दिखाई जिससे उस जालिम ने गिर्धारी का गलागोट बिजली के तारों की गुथी हुई एक मसबूत रसी थी लकडी फसा कर उसने जोर से कुछ ऐसे पेच दिये थे कि बिचारे की जबान और आँखें बाहर निकल आई थी कहती थी बस यूँ चुटकियों में काम तमाम हो गया था कपड़ा उठा कर जब उसने गिर्धारी की शकल दिखाई तो मेरी हड़ियां तक बर्फ हो गई लेकिन वो औरत जाने क्या थी वहीं लाश के सामने उसने मुझे अपने साथ लिपटा लिया अजीब कुरान की कसम मेरा ख्याल था कि सारी उम्र के लिए मैं नामर्द हो गया हूँ मगर साहब जब उसका कर्म गर्म बदन मेरे बदन के साथ लगा उसने एक अजीब और करीब किसम का प्यार किया तो अल्ला जानता है चौदा तबक रोशन हो गए थे जिन्दगी भर वो रात मुझे याद रहेगी सामने लाश पड़ी थी लेकिन रुकमा और मैं दोनों उससे गाफिल एक दूसरे के अंदर धसे हुए थे सुबह हुई तो हम दोनों ने मिलकर गिरधारी की लाश के तीन टुकडे किये औजार उसके पास मौझूद थे इसलिए ज्यादा तकलीफ नहीं हुई ठक ठक काफी हुई थी पर लोगों ने समझा होगा गिरधारी खिलोने बना रहा है आप पूछेंगे मैंने एक दोस उससे जोश में आकर वो कह दिया था अब मुसीबत ये थी कि लाश को ठिकाने कैसे लगाया जाए रुकमा कुछ भी हो आखिर उरत जात थी मैंने उससे कहा जाने मन तुम विक्र ना करो फिलहाल इन टुकडों को ट्रंक में बंद कर देते है जब रात आएगी तो मैं उठा कर ले जाओंगा अब खुदा का ऐसा करना हुआ साहाब के उसी रोज दंगा हुआ पांच-छे इलाकों में खूब मारा मारी हुई गवर्मेंट ने 36 गंटे का करफ्यू लगा दिया मैंने कहा अबदुलकरीम कुछ भी हो लाश आज ही ठिकाने लगा दो तो चुनाचे दो बज़े उठा उपर से ट्रंक लिया खुदा की पनाह कितना वजन था मुझे डर था रास्ते में कोई पीली पकड़ी वाला जरूर मिलेगा और करफ्यू आज़र की खिलाफ वर्जी में मुझे धर पकड़ेगा मगर साहब जिसे अल्ला रखे उसे कौन चक्के जिस बाजार से गुजरा उसमें सन्नाटा था एक जगे बाजार के पास मुझे एक छोटी सी मस्जिद नज़र आई मैंने टरंक खोला और लाश के टुकड़े निकलवा कर अंदर द्योडी में डाल दिये और वापिस चला गया कुरवान उस कुद्रत की कि सुबह पता चला दंगे में उसी मस्जिद को आग लगा दी गई थी मेरा खयाल है गिरदारी उसी के साथ जलकर राक हो गया होगा क्योंकि अखबारों में किसी लाश का जिकर नहीं आया अब सहब बकौल शक्स से मैदान खाली था मैंने रुकमा से कहा कि मशूर कर दो कि गिरदारी बाहर काम करने के लिए गया है मैं रात को ढ़ाई बज़े आ जाया करूँगा एश करेंगे मगर उसने कहा नहीं अब्दुल इतनी जल्दी नहीं अभी हमको कमसकम 15-20 रोज तो नहीं मिलना चाहिए बात माकूल थी इसलिए मैं खामोश रहा सत्रा रोज गुजर गए कई बार डरावने खुआबों में गिरधारी आया लेकिन मैंने कहा साले मर्ख अब चुका है अब क्यूं परिशान करता है और अब मेरा क्या बिगाड़ सकता है तू अठारवी रोज सहब मैं इसी तरह सीडियों के पास चारपाई पर सो रहा था कि रुकमा रात के बारा बजे बारा नहीं तो एक रहा होगा आई और मुझे उपर ले गे चटाई पर लेट कर उसने मुझसे कहा अब्दुल मेरा बदन दुख रहा है जरा चंपी कर दो मैंने फॉरन तेल लिया और मालिश करने लगा लेकिन आदे घंटे में हाफ ने लगा मेरे पसीने की बूंदे उसके चिकने बदन पर गिर रही थी लेकिन इसने ये न कहा कि बस करो अब्दुल तुम ठक गए होगे आखिर मुझे ही रुकमा भाई अब खालास वो मुस्कुराई पर मेरे खुदा क्या मुस्कुराहट थी थोड़ी देर दम लेकर मैं चटाई पर बैठ गया उसने उठकर बत्ती बुझाई और मेरे साथ लेट गई चंपी करके मैं इस कदर ठक गया था फौरण मुझे उस तार वाली रसी का ख्याल आया लेकिन इससे पहले कि मैं अपने आपको छोड़ाने की कोशिश कर सकूँ रुकमा मेरी चाती पर चड़ बैठी एक दो ऐसे मरोडे दिये कि मेरी गर्दन कड़कड बोल उठी मैंने शोर मचाना चाहा लेकिन आवाज मेरे पेट में ही रह गई इसके बाद मैं बेहोश हो गया मेरा ख्याल है चार बज़े होंगी जनाब आहिस्ता आहिस्ता मुझे होश आना शुरू हुआ गर्दन में बहुत जोर्द का धर्द था मैं वैसे ही दम साधे पढ़ा रहा और हौले हौले हाथ से रसी के मरोडे खोलने शुरू किये एकदम आवाजे आने लगी तो मैंने सांस रोक लिया कमरे में घुप अंदेरा था आँखे फाड फाड कर देखने की कोशिश की पर कुछ नजर ना आया जो आवाजे आ रही थी उनसे मालूम हो रहा था नहीं नहीं रुकमा नहीं रुकमा बोली बड़े ढरपोखो सुबहे इसके तीन टुकड़े करके ले जाओगे कיसे मेरा बदन बिलकुल ठंडा हो गया तुकाराम ने क्या जवाब दिया रुकमा ने फिर क्या कहा इसका मुझे कोई होश नहीं पता नहीं कब एक दम रोशनी हुई और मैं आँखे जपकता उठ बैटा तुकाराम ने मुझे जोर की चीक निकाली और वो दर्वाजा खोल कर भाग गया रुकमा ने जल्द से किवार बंद किये और कुंडी चड़ा दी साहब मैं आप से क्या वया करूँ मेरी क्या आलत थी आँखे खुली थी देख रहा था सुन रहा था लेकिन हिलने टुलने की बिल्कुल शक्ती नहीं थी ये तुकाराम मेरे लिए कोई नया आदमी नहीं था हमारी चाली में अकसर आम बेचने आया करता था रुकमा ने उसको कैसे भसाया इसका मुझे इल्म नहीं रुकमा मेरी तरफ गूर गूर के देख रही थी जैसे उसको अपनी आँखों पर यकीन नहीं वो मुझे मार चुकी थी लेकिन मैं उसके सामने जिन्दा बैठा था खेर वा मुझ पर जपटने को थी कि दर्वाजे पर दस्तक हुई और बहुत से आदमियों की आवाजे आई रुकमा ने जट से मेरा बाजू पकड़ा और घसीट कर मुझे गुसल खाने के अंदर डाल दिया इसके बाद उसने दर्वाजा खोला परोस के आदमी थे उन्होंने रुकमा से पूछा खेरियत है अभी अभी हमने चीक की आवाज सुनी थी रुकमा ने जवाब दिया सब खेरियत है मुझे सोते में चलने की आदत है दर्वाजा खोल कर बाहर निकली तो दिवार से टकरा गई और डर के मारे मुँसे चीक निकल गई परोस के आदमी ये सुनकर चले गए रुकमा ने किवाड बंद किये और कुंडी चड़ा थी अब मुझे अपनी जान की फिक्र ली आप यकीन मानिये ये सोच कर कि वो जालिम अब मुझे जिन्दा नहीं छोड़ेगी एकदम मेरे अंदर मुकाबले की बेपना ताकत आ गई थी बलकि मैंने इरादा कर लिया कि रुकमा के टुकड़े टुकड़े कर दूँगा वो सलखाने से बाहर निकला तो देखा कि वो बड़ी खिड़की के पट खोले बाहर जहांक रही मैं एकदम लपका उसको पीछे से उपर उठाया और बाहर धकेल गया यूँ यूँ सब चुठकियों में हुआ धुप सी आवाज आई और मैं दर्वाजा खोल कर नीचे उतर गया सारी रात में चार पाई पर लेटा अपनी करदन पर जो बहुत बुरी तरह से जखमी हो रही थी आप देख रहे हैं ना ये निशान तेल मल रहा था ये सोच रहा था कि किसी को पता नहीं चलेगा उसने पड़ोसियों से कहा था कि उसे सोते में चलने की आदत है मकान के उस तरफ जहां मैंने उसे गिराया था जब उसकी लाश देखी जाएगी तो लोग यही समझेंगे कि सोते में चली है और खिड़की से बाहर गिर पड़ी खुदा खुदा करके सुभा होई पखाना ना कर सके फिर भी दो बिल्डिंगों की खिड़कियों में से फैंका हुआ कच्रा काफी जमा हो जाता है जो हर रोज सवेरे सफाई करने वाले उठा ले जाते है मैंने सोचा शायद कोई सफाई करने वाली आई ही नहीं आई होती तो उसने दर्वाजा खोलते ही रुकमा की लाश देखी होती और शोर बरपा कर दिया होता किस्सा किया था मैं चाहता था कि लोगों को जल्द इस बात का पता चल जाए दो बज गए तो मैंने जी कड़ा करके खुदी दर्वाजा खोला अजी साहब क्या बताऊं रुकमा कहां गई कुरान की कसम खाकर कहता हूं मुझे इस फांसी के फंदे से बच निकलने का इतना ताज्जुप नहीं होगा जितना रुकमा के गायब हो जाने का है तीसरी मंजल से मैंने उसे गिराया था पत्थर के फर्ष पर अजी बची कैसे होगी लेकिन फिर सवाल ये कि उसकी लाश कौन उठा कर ले गया अकल नहीं मानती लेकिन साहब कुछ पता नहीं उडायन जिन्दा हो तो चाली में तो यहीं मशूर है कि या तो किसी मुसल्मान ने घर डाल लिया है या मार डाला है अजी मार डाला है तो अच्छा किया है घर डाल लिया है तो जो हश्रुस गरीब का होगा आप जानते हैं हैं खुदा बचाए साहब अब तुकाराम की बात सुने इस वाके से ठीक बीस रोज बाद वो मुझसे मिला और पूछने लगा बताओ रुकमा का है मैंने का मुझे नहीं बता कहने लगा नहीं तुम जानते हो मैंने जवाब दिया भाई कुरान मजीद की कसम मुझे कुछ नहीं मालूम वो बोला नहीं नहीं तुम जुड बोलते हो तुमने उसे मार डाला है मैं पुलिस में रपट लिखवाने वाला हूँ कि तुमने गिरधारी को मारा फिर रुखमा को ये कहकर वो तो चला गया लेकिन साहब मेरे पसीने चूट गए बहुत देर तक कुछ समझ ना है क्या करूँ एक ही बात सूजी कि उसको ठिकाने लगा दूँ आप ही सोचीए इसके हलावा और कोई हिलाज भी था चुनाचे साहब उसी वक्त छुपकर छुरी तेज करी और तुकाराम को ढूणने निकल पड़ा इत्तिफाक की बात है कि शाम को छे बजे वो मुझे स्ट्रीट के नाके पर शौचाले के पास मिल गया मौसंबियों की खाली टोकरी बाहर रखकर वो पिशाब करने के लिए अंदर गया मैं भी लपक कर उसके पीछे वो अपनी धोती खोली रहा था कि मैंने जोर से पुकारा तुकाराम पलट कर इसने मेरी तरफ देखा छुरी मेरे हातों में थी एक दम से मैंने पेट में भौक दी उसने दोनों हातों से अपनी बाहर निकली वी आतड़िया थामे वो जमीन पर दोहरा होके गिर पड़ा चाहिए तो ये था कि बाहर निकल कर 9-11 हो जाता मगर बेवकूफी देखिए बैठ कर उसकी नब्स देखने लगा कि आया मरा है या नहीं भई मैंने तो इतना सुना था कि नब्स होती है अंगुठे की तरफ या दूसरी तरफ ये मुझे नहीं मानू चुनाचे ढूंटे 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 देर लग गई इतने में कांस्टेबल पतली उनके बटन खोलते खोलते अंदर आया और मैं धर लिया गया बस साहब यही पूरी दास्तान है पढ़िये कलिमा ला इल्ला इल्ला मुहम्मद रर्सूल अल्ला जो मैंने रत्ती भर भी जूट बोला हो सच कह रहा हूं आप यकीन मानी रेडियो सिटी पर चली कहानी में आपने सुनी ये कहानी जिसका नाम था पढ़िये कलिमा कहानी सादत हसन मंटो की लिखी हुई मंटो एक ऐसे लेखक रहे हैं जिनोंने कई ऐसे विश्यों पर कहानी लिखी हैं जिसके बारे में कोई और साहित्यकार उस दौर में सोच भी नहीं सकता था और मंटो का कहना था कि जो समाज में है मैं वही लिख रहा हूँ कुछ अलग नहीं सादत हसन मंटो की लिखी कुछ चुनिंदा कहानिया चली कहानी सीजन टू में मैं सुनाने वाला हूँ आने वाले दिनों में सुनियेगा उनकी और महान कहानिया जो जितनी ही ज्यादा प्रचलित रही उतनी ही ज्यादा विवादास पद भी सुनी गए कहानिया चली कहानी सीजन टू में मैं हूँ कहानी वाला रज़त चली कहानी में आपने सुनी सादत हसन मंटो की लिखी ये कहानी जिसके सभी विचार पूर्ण रूप से लेखक कहीं है रेडियो सिटी का उद्देश्य सिर्फ ये कहानी अपने श्रोताओं तक पहुचाना है